सेन्स आपकी body type के हिसाप से perfect jeans fitting की बात करेंगे आज इस वीडियो में common jeans buying mistakes की भी बात करेंगे और वीडियो के बिलकुल end की bonus tip में मेरी top 2 jeans brands और कुछ pro jeans hacks भी बताउंगा मैं आपको तो पूरी वीडियो end तक जरूर देखना तो आपकी एक perfect jeans fitting के लिए हम पूरी jeans को super simplify करके 3 sections में divide करते हैं यानि कि top, middle और bottom area jeans का जिसमें top area से हम start करें तो jeans की कमर से लेकर jeans की thigh तक इसमें सबसे पहले आपकी jeans के waist के size की बात करें तो भले ही आपका कोई भी body type हो आपकी jeans आपके ओपर ऐसी fit होनी चीए कि आप जब उसको बिना belt के भी पहने तब भी वो बिल्कुल भी खिसकने नीचीए लेकिन आपकी jeans पहनने के बाद at least आपकी दो उंगली jeans के अंदर गुसनी चीए नहीं तो वो over tight jeans के category में आजाएगी और आप uncomfortable feel करोगे अगर किसी case में आपकी jeans आपके waist से थोड़ी सी भी lose है तो आप उसको obviously belt के मदद से पहनना पर ज़ादा lose होगी तो 100% उसको tailor करवाओ secondly jeans के rise की बात करें जिसमें हमारे तीन categories आती है low rise, mid rise और high rise की jeans जिसको बिल्कुल simple भाशा में हम अगर समझें यानि कि जो low rise की jeans होती है वो आपके कमर के थोड़ी से नीचे आती है और ये कई cases में uncomfortable हो सकती है तो आप इसको बिल्कुल भी नहीं पहने second type यानि की high rise की jeans ये type की jeans कमर के उपर तक आती है हमारी belly button तक ये भी most लड़कों पे अच्छी नहीं लगती लेकिन एक special case यानि की अगर आप थोड़े से मोटे हैं तो क्योंकि ये jeans आपकी belly के उपर आ जाती है तो ये आपकी belly छुपा देती है और आपको थोड़ा पतला दिखाने का illusion create करती है third type यानि की mid-rise jeans ये perfect रहती है हर एक body type के लिए comfort के साथ ये style wise भी सबसे सही दिखती है अब देखो जब भी आप offline shopping करने जाएंगे तब आप आज के बाद ये ज़रूर से notice करना की कौन सा rise उसमें लिखावा है और अपने लिए perfect ही लाना पर जब आप online shopping करेंगे तो product के नीचे about the item section में जीन्स की rise और जीन्स की fit लिखीवी होती है वो हमेशा देखना आज के बाद इसके अलावा आपके hip area की बात करें तो again जीन्स आपके hips के area में perfectly fitted होनी चीए आप जीन्स को नीचे पहनोगे जान बूझके और अगर hips का area बहुत lose होगा तो वो दोनों ही चीज़े बहुत खराब लगेंगी लेकिन आपका hips का area बहुत जादा tight भी नहीं होना चीए एक बार पहन के comfort check करके ही jeans decide करना इसके साथ आपके jeans का zipper भी बाहर आतावा नहीं दिखना चीए वो भी jeans का look बिगाड सकता है अब हम thigh area की बात करें jeans की तो jeans पहनने के बाद आप अपनी उंगलियों से jeans के fabric को stretch करके देखें वो एक required quantity में आपके हाथ में आना चीए अगर आपका fabric जादा effort करने पर आपके हाथ में आता है तो मतलब आपकी jeans काफी tight रहेगी आपपे आपकी jeans required quantity में stretch हो रही है तो मतलब उसमें cotton के साथ लाई करा elastane जैसे fabrics involved हैं तो मतलब वो jeans आपके लिए काफी better रहेगी इसके अलावा आप 2-3 sit-ups करके उठक बैठक करके भी देखना इससे आपको एक perfect idea आजाएगा hips और thigh area की fit का अब हम second area यानि की knee area की बात करते हैं तो ये area भी जब आप sit-ups करेंगे jeans try करते समय तब आपको easily इसके fit का पता लग जाएगा बट important चीज ये है कि आपकी jeans आपके knees के नीचे से tapered होते वे आनीची आपके bottom तक जहां तक jeans की bottom area की बात करी जाए तो यहां पर सबसे ज़ादा लड़के गलती करते हैं सबसे पहले तो अगर आप अपनी jeans बहुत ज़ादा उपर तक पहनते हैं तो ये गलती न करें इससे आप छपरी की category में land कर सकते हैं और अगर आपकी jeans बहुत ज़ादा लंबी है आपके जूतों को छुपाती है या फिर बहुत ज़ादा इकटी होती है नीचे तो वो भी बिलकुल ना करना best condition ये रहेगी कि आपकी jeans आपके ankle के area के around खतम होनी चीए या फिर ज़ादा से ज़ादा उसमें हलके से एक या फिर दो brakes या silvet हो सकते हैं अगर आपको थोड़ा बहुत extra fashionable लगना है तो ankle से थोड़ा सा उपर होना चीए आपकी jeans या फिर आप jeans को fold कर सकते हैं लेकिन दो fold से ज़ादा बिलकुल मत करना अगर दो folds से ज़ादा fold करने की जरुवत पड़ रही है मतलब jeans को alter करवाने की जरुवत है similarly boot cut jeans अगर आपको पसंद है तो उसकी भी length perfect होनी चीए नहीं तो वो भी खराब लगेगी जहां तक jeans के fit के type की बात आए तो वैसे तो मैं आप सबको slim fit ही recommend करूँगा लेकिन आप regular fit या एक reasonable skinny fit jeans भी prefer कर सकते हैं और हाँ एक और majorly important बात कि क्योंकि हम सबकी body type unique है हम सबकी heights अलग-अलग होती हैं लेकिन जो jeans की companies होती हैं वो एक standard size के हिसाब से ही jeans की fit बनाती हैं तो आप भले ही कोई भी jeans लोगे आज के बाद भले ही offline या online उसे आप अपने body और अपनी height के हिसाब से perfect length में tailor करवाना बिना tailor करवाए आपको perfect fit वाली jeans बिल्कुल भी नहीं मिल सकती मैं खुद भी कोई भी jeans खरीदता हूँ तो उसको सबसे पहले tailor करवाता हूँ बाहर पहनने से पहले और हाँ इस चीज में आलहस मत करना ये छोटी सी चीज आपकी पूरी jeans का look बिगाड़ देगी फाइनली वीडियो की bonus tip के मेरी pro jeans hacks में आप जब भी jeans खरीदे तो jeans खरीदने से पहले about the item में चेक करें कि वो jeans hand wash है या machine wash और उस हिसाब से ही उसकी care करें ताकि आपकी jeans लंबी चले secondly आपकी jeans का first color navy या black होना चीए और आप चाहें तो उसमें hulkeful के knee rips या फिर बिलकुल light distressing ही prefer करना thirdly drop cross jeans, over patched jeans या फिर कोई भी ऐसी flashy type jeans आप जित्ता हो सके avoid करना number fourth अगर आपका thigh region काफी पतला है तो आप थोड़ी dark color की jeans लेना जो thigh area से थोड़ी बहुत washed out होगी जिससे कि वो illusion देगी कि आपकी thighs थोड़ी सी broader है ये similar hack आप hips, knees या फिर calves के लिए भी अपना सकते हैं और lastly मेरी दो favorite budget brands आपकी screen पे हैं आप इनका screenshot ले लो personal hygiene और underwear according to your body type की video देखने है तो left box पे click करना और teenager worst grooming mistakes देखने के लिए right box पे click कर सकते हैं